नमस्कार, मैं अनिल पाटीदार एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका Aarambh civil services academy के इस ऑनलाइन YouTube प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों, आप मेरे पीछे देख पा रहे हैं एक्यूट ड्रॉट कंडीशंस के बारे में, लेकिन आप सोच रहे हैं कि अभी तो flood आ रहा है, मैं ड्रॉट की क्यों बात कर रहा हूं? मैं ड्रॉट के साथ साथ आज flood के बारे में बात करने वाला हूं। दोस्तों, ऐसा हर साल क्यों होता है कि भारत में सूखा भी पड़ता है तो बाढ़ भी आ जाती है? ये जरा सुनने में बड़ा अजीब लगता है कि एक देश जहां पर लोग प्यास से मरते हैं और वहीं कुछ दिनों बाद वही लोग बाढ़ के कारण एक जगह से दूसरी जगह भागने पर मजबूर हो जाते हैं। हर साल हमारे देश में हजारों लोगों को अपना घर इसलिए छोड़ना पड़ता है क्योंकि उनको पानी की पूर्ति नहीं हो पाती, और ऐसे ही हजारों लोगों को अपना घर इसलिए छोड़ना पड़ता है क्योंकि उनके यहाँ पानी ज्यादा मात्रा में आ जाता है। ये दोनों सेंटेंस सुनने में और समझने में थोड़े उल्टे लगते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है। आज के इस वीडियो में हम पूरी जानकारी देखेंगे और समझेंगे कि क्या कारण है कि भारत में हर साल इस तरह की बाढ़ें आती है, और अगर हर साल बाढ़ आ रही है तो हमारे देश की सरकार का, प्रशासन का, शासन का क्या रोल है। अगर हर साल बाढ़ आ रही है तो हम इसके बारे में सोच क्यों नहीं रहे? क्या इसके कुछ सॉल्यूशन है, और है तो क्या वो सॉल्यूशन किए जा रहे हैं, और अगर वो सॉल्यूशन नहीं किए जा रहे हैं तो आने वाले भविष्य में ये और भी बड़ा खतरा हो, सामने आने वाला है। आइए बात करते हैं। सबसे पहले बात बता दूं मैं आपको, acute drought condition Delhi. Delhi में कुछ दिन पहले मानसून के आगमन से पहले ये दृश्य वहां पर था, जब तक दक्षिण पश्चिम मानसून केरल के तट से टकराया नहीं था, उससे कुछ दिन पहले की घटना है ये, जहां पर लोग टैंकरों में चढ़कर के नल लगा, पाइप लगा करके पानी भर रहे थे और इतना ज्यादा मारा मारी थी कि शायद इस थोड़े से पानी के लिए वो एक दूसरे को मारने तक के उतारू हो जाते। लेकिन तीन दिनों के बाद आप क्या देखते हैं, ट्रक, बड़े-बड़े मशीनें, कारें नदियों में बह रही हैं। हमने गंगा में अक्सर लोगों को अस्थियां बहाते हुए, पूजा की सामग्री बहाते हुए तो सुना होगा, लेकिन हरिद्वार की वो घटना जिसमें लोगों ने कार को भी बहते हुए देखा, ये अचानक से घटना कैसे हो जाती है? ये अचानक से इतना पानी नदियों में क्यों बढ़ जाता है? क्या केवल बारिश का पानी ही उन, उन नदियों में पानी का कारण बन जाता है या कोई दूसरा कारण? आपको पता होगा कि मई महीने में इस बार बहुत तेज गर्मी गिरी थी। गर्मी ज्यादा गिरती है तो ग्लेशियर भी ज्यादा पिघलते हैं। ऑलरेडी ग्लेशियर की पिघलने की वजह से पानी वैसे ही गंगा में बहुत ज्यादा था, ऊपर से हमारा प्रकृति का बारिश का पानी आ गया, जिसकी वजह से पानी की मात्रा बहुत ज्यादा बढ़ गई और गंगा की जो वेली थी, जो घाटी थी, उसके बाहर पानी निकलने लगा और यहाँ तक कि हरिद्वार के रिहायशी इलाकों में पानी गिर गया, पानी आ गया जो कई सालों तक नहीं आया था। आप देख सकते हैं इस वीडियो में एक तरफ तो दृश्य है भयावह, जहां पर लोग बड़े बड़े कार, वाहन और ट्रक बह रहे हैं और वहीं दूसरी ओर एक कुएं के आसपास महिलाएं एक एक बाल्टी पानी के लिए तरस रही हैं। ये एक ही महीने की दो कहानियां हैं, जून महीने की। जून महीने के पहले एक दो सप्ताह में आपको सूखे की मार झेलते हुए लोग दिखते हैं, वहीं जून के अंतिम सप्ताह में आपको लोग बाढ़ से बचने के लिए अपने घरों में, कुछ लोग घरों को सही कर रहे होते हैं, कुछ लोग घरों को मजबूत कर रहे होते हैं और कुछ लोग ऊपरी इलाकों में चले जाते हैं ताकि बाढ़ के पानी से आसानी से बच सके। आप देख सकते हैं कि ऐसी पानी की लड़ाई में केवल पुरुष ही नहीं, महिलाएं भी हैं और महिलाओं की इस लड़ाई में कई बार कोई बड़ी घटना भी हो सकती है। आपने शायद न्यूज में पढ़ा होगा, द टाइम्स ऑफ India की न्यूज है, भेकम सिंह कॉलोनी की बात है, जहां 15 साल की एक लड़की ने 34 साल की एक महिला से पानी के लिए झड़प में इतनी ज्यादा लड़ाई हुई कि उस 34 साल की महिला की मृत्यु हो गई। आप देख सकते हैं कि पानी की अहमियत उस लड़की के लिए कितनी होगी कि वो लड़ने को तैयार हो गई और वो एक बाल्टी पानी लाना उसके लिए इतना महत्वपूर्ण हो गया था कि उसने सारी एनर्जी लगा दी लड़ने में, जिसकी वजह से हादसा हो गया और 34 ईयर की जो एक महिला थी उनकी मृत्यु हो जाती है। और ये बात मैं कर रहा हूं अप्रैल महीने में हो रही थी। उस समय से ही कई शहरों में कई जगह पर पानी की घटनाएं, पानी की कमी की घटनाएं होने लगी थी। दोस्तों, ऐसा कहा जा रहा है कि 2050 तक देश की 100 सिटियां ड्राई हो जाएगी पूरी तरह से। ड्राई का मतलब पीने के पानी की बिल्कुल भी पूर्ति नहीं हो पाएगी, जीरो ग्राउंड हो जाएगा वहां पर। तो जैसे ही जीरो ग्राउंड हो जाएगा तो बड़ी समस्या है। लेकिन उन्हीं शहरों में जहां पानी की किल्लतें होती है, उन्हीं शहरों में हम हर साल सुनते हैं बाढ़ आ जाती है। 2005 में मुंबई की बाढ़ में 500 से ज्यादा लोगों की मृत्यु हो गई। 2013 की बाढ़ कोई भूल पाया है भला? उसके आंकड़े की बात करें तो 6000 प्लस आंकड़े, कहीं पर 8000 और कहीं पर गिनती भी नहीं की गई, कुछ लाशें तो मिली भी नहीं। 2018 में मानसून के वजह से केरला में बाढ़ आ जाती है जिसमें 500 से ज्यादा लोग मर जाते हैं। 2024 में Assam में अभी flood आया जिसमें अब तक बावन लोगों की मृत्यु हो चुकी है। दोस्तों, ऐसा क्यों होता है कि हर साल भारत में बाढ़ आती है, लेकिन हर साल भारत में बाढ़ आने के बाद भी India प्यासा क्यों रह जाता है? भारत में ऐसे कई इलाके हैं जो केवल पीने के पानी के लिए कुछ किलोमीटर तक घंटों तक चलते हैं और वहां से आते हैं। यानी हमारे देश में कुछ लोगों के लिए पूरे दिन भर का एक काम केवल पानी लाना है। आप खुद सोच कर के देखिए कि आप नौकरी कर रहे हैं, अचानक से पानी की कमी आ जाए और आपको पानी ना मिले और पूरे दिन का आपका एक ही काम है, बस पानी का जुगाड़ करना, तो फिर आप काम कब कर पाओगे? क्या पानी की व्यवस्था करना ही काम है? तो फिर सरकार के द्वारा चलाई गई प्रधानमंत्री नल जल योजना कहाँ है?
ये उन लोगों तक क्यों नहीं पहुंच पाई, या वाटर की सप्लाई इतनी अच्छी क्यों नहीं हो पाई, जहां पर सरकार ये वादा करती है कि हम लोग एक एक घर को नल से जोड़ेंगे और जल ज, नल जल योजना को उन तक पहुंचाएंगे। फिर भी भारत में, भारत प्यासा क्यों है, भारत में इतनी समस्या क्यों है? आप देख सकते हैं ये रिहायशी इलाकों जहां पर सालों से कभी पानी आता नहीं था, आज आपको ऐसे दृश्य दिखाई देंगे। जो नदियों से कहीं दूर इलाके हैं, बहुत दूर होते तब भी जब बारिश होती है तो वहां पर आप इस तरह के प्लान, ये ये कोई नदी का कोई घाटी नहीं है, ये कोई नदी का एरिया नहीं है, ये एक बाजार है किसी शहर का जो नॉर्मली चलता है। इस पानी के नीचे पक्की सड़कें बनी हुई है। तो फिर ऐसे हालात क्यों हो रहे हैं, ये बाढ़ क्यों आ जाती है? कई एनालिसिस लोगों ने ये बताया है कि हम लोग जहां इतनी तरक्की कर रहे हैं, हम लोगों ने बड़ी बड़ी बिल्डिंग और सब कुछ बनाई है, पेड़ों को काट दिया, मिट्टी के कटाव को हमने नहीं रोका। हम सोच रहे हैं कि पानी का लेवल बढ़ रहा है, लेकिन वास्तविकता ये है कि हमारी धरती, हमारा जो जो कंस्ट्रक्शन जो चीजें हैं वो नीचे धंस रही है। यानी हम नीचे जा रहे हैं, पानी ऊपर नहीं आ रहा है, पानी का लेवल तो उतना ही था। ये कारण क्या रहा होगा इसके पीछे? इसके पीछे कारण रहा है डिफॉरेस्टेशन, फ्लैश flood. ये फ्लैश flood क्यों होती है? जो आ, कल तो सूखा था और आज अचानक से बारिश हुई और बाढ़ आ गई, इसी को बोलते हैं तेजी से आने वाली, स्पीड से आने वाली बाढ़। आप देख सकते हैं why it is happen, why does it happen, ये क्यों होता है भाई, हम लोग को समझ नहीं आ रहा। एक समय तक पहले तक तो एक्सट्रीम ड्रॉट रहता है और कुछ जगह तक एक्सट्रीम flood flood रहता है। आज भारत में कई जगह पर आप जिस शहर में खड़े होंगे, जहां से आप ये वीडियो देख रहे होंगे, हो सकता है कि आज दिन भर आपने बहुत गर्मी महसूस की हो, या हो सकता है आज से दो तीन दिन पहले तक लगातार आप गर्मी को महसूस कर रहे हैं। और वहीं अगर आप न्यूज चैनल खोल के देखते हैं तो कई जगह पर लोग बाढ़ के कहर से कहरा रहे हैं। ऐसा क्यों? एक साथ अलग-अलग इलाकों में अलग-अलग घटनाएं क्यों होती है? यहां तक कि ऐसी भी घटनाएं देखी गई थी कि शहर एक ही है लेकिन हालात अलग-अलग हैं, यानी आधा शहर बाढ़ से जूझ रहा है जबकि आधे शहर में पानी की किल्लत है। मुंबई, दिल्ली, चेन्नई और कलकत्ता जैसी बड़ी-बड़ी मेट्रो सिटीज इस इस प्रकार की परेशानियों को झेलती हैं। बात करते हैं कि रीजन क्या है इसका, ये बाढ़ आने के पीछे का रीजन नंबर वन क्या है? अनप्लान्ड सेटलमेंट। अनप्लान्ड सेटलमेंट मतलब हम लोग जो घर बना रहे हैं, हमने ये नहीं देखा कि जिस जगह पर हम घर बना रहे हैं वो किसी नदी का कैचमेंट एरिया तो नहीं। हमें क्या परवाह उसकी, हम जब घर बनाते तब हमने देख लिया कि जगह खाली है, और खाली नहीं तो पेड़ काट करके जगह को खाली कर लेते हैं, और हम लोग उसी जगह पर घर, घर बना लेते जहां पर कभी घने पेड़ हुआ करते थे। आप इस डायग्राम को आसानी से देख के समझ जाएंगे कि ये जगह किसकी थी।
ये जगह थी इन पेड़ों के लिए जिसको हमने काट करके क्या बना दिया, घर बना दिया। आपको पता है जब भी पेड़ कटते हैं तो मिट्टी का जो मजबूत जोड़ होता है वो टूट जाता है, मिट्टी का बंद टूट जाता है, क्योंकि पेड़ जो है इनकी जड़ें मिट्टी को बांध के रखती हैं। जब वही मिट्टी इरोड होकर के यानी अपर्दित होकर के पानी में गिरेगी तो ऑब्वियसली बात है पानी का लेवल तो उठेगा। यही कारण है कि आप घर तो बना लेते हैं लेकिन कुछ सालों के बाद वही घर डूब में आना शुरू हो जाता है। या फिर आपको इसकी भनक नहीं रही होगी कि आप जिस जगह पर रह रहे हैं वो किसी नदी घाटी का बाढ़ का इलाका है, कैचमेंट एरिया है। बहुत सारे लोग घर बनाते समय या प्लॉट खरीदते समय इस बात की पुष्टि नहीं करते कि वो जहां पर अपना घर बनाना चाह रहे हैं वो कभी पानी का एरिया हो रहा होगा या कभी भी बाढ़ में हो सकता है। जैसे आप इस डायग्राम को देख सकते हो, यहाँ पर एक तरह से ये वेजिटेशन वाला इलाका है जहां पर पूरी तरह से आपको घने जंगल दिख रहे हैं, लेकिन इसी में जंगलों को काटकर लोग, रिहायशी लोग यहाँ पर बसना शुरू हो गए। 1973 का मैं देख सकते हैं आप, यहाँ पर लोग सेटल होना शुरू हो गए, धीरे धीरे सेटल होंगे, इसको काटेंगे, सेटल होंगे। लेकिन ये इलाका वास्तव में किसका था? ये इलाका एक वाटर रिजर्वायर का इलाका था, यानी यदि ज्यादा मात्रा में वाटर आया तो यहाँ पर ये पूरा एरिया क्या हो जाएगा, पानी से भर जाएगा। आप देख सकते हैं उसको, फुल कंक्रीट जंगल। पहले जंगल पूरा ग्रीन था, हरा भरा था। जब से इंसान सेटल होना शुरू हुआ है 1973 से, अब आप देख सकते हैं कि 2020 में वो पूरा इलाका जो कभी ग्रीनरी यानी हमारे जंगलों का था, आज वो पूरी तरह से रेड हो चुका है। ये रेड क्या है? ये ह्यूमन सेटलमेंट है, पूरी तरह से हमने कंक्रीट कर दिया। आप खुद सोचिए अगर इसको पूरा कंक्रीट कर देंगे पूरी तरह से, यहाँ पर इसमें घर मकान रोड बना लेंगे, तो जो पानी ऊपर से गिरेगा ऑब्वियसली बात है वो पानी नीचे नहीं उतरेगा और वो पानी स्टोर होना शुरू हो जाएगा और अपने आप वहां पर बाढ़ के हालात बन जाएंगे। आप देख सकते हैं दो पिक्चर, बहुत ज्यादा लंबी घटना नहीं है, 1973 से 2020 के बीच ये सब कुछ हुआ। रीजन नंबर इसी को बोलते हैं अनप्लान्ड सेटलमेंट। दूसरा रीजन है लैंड सिंकिंग। लैंड सिंकिंग क्या है? इसरो और आईआईटी कानपुर जैसी वरिष्ठ संस्थाएं जो एनालिसिस के मामले में बहुत जानी मानी संस्थाएं हैं, इन संस्थाओं ने माना है कि भारत के कई इलाकों में लैंड लगातार सिंक हो रही है, यानी धीरे धीरे धरती जो है वो धंसती जा रही है। तो जब भी आप मकान बना रहे हैं तो इस बात की पुष्टि कर ले कि जिस धरती पर आप मकान बना रहे हैं उसके उसमें उसमें धंसने की जो प्रोबेबिलिटी है वो कितनी है। बिहार के कई इलाके ऐसे हैं तराई रीजन में जहां पर हर साल लोग अपने घरों की हाइट बढ़ाते हैं। अब आप सोच रहे हैं कि ऐसा कैसे होता है, तो आप जाकर के YouTube पे ऐसा वीडियो देख सकते हैं कि घरों की हाइट कैसे बढ़ाएं। शायद वो YouTube के वीडियो देख करके आपको सहूलियत हो जाएगी कि बने बनाए घर की हाइट को और बढ़ाया जा सकता है। वो उस हाइट को बढ़ाते हैं क्योंकि उनका घर लगातार धंस रहा होता है। जब बनाते तब वैसा नहीं बनाते, लेकिन आ, कुछ इलाके ऐसे जहां पर लगातार मिट्टी धंसती जा रही है। आप देख सकते हैं द्वारिका, फरीदाबाद और गुड़गांव जैसे शहर ऐसे हैं जहां पर बहुत ज्यादा मात्रा में कंस्ट्रक्शन हो रहा है, जिसकी वजह से वहां की लगातार जमीन जो है वो सिंक होती जा रही है। एक छोटे से इलाकों में बहुत ज्यादा कंस्ट्रक्शन करना इसका कारण हो सकता है।
और फिर धीरे धीरे लैंड सिंक होगी तो बाढ़ जैसी संभावना बनेगी, क्योंकि पानी का लेवल तो उतना ही था, हमारा लेवल नीचे आ चुका है। आप देख सकते हैं, आप देख सकते हैं रीजन नंबर तीन, choking of water reserves. Water reserves जैसे नदी, नाले, तालाब जितने भी हैं, इनको हम लोगों ने पॉल्यूशन करके इतना ज्यादा चोक कर दिया है कि नदी बहेगी कहां से। फर्ज करो कि आप एक रास्ते से रोज जाते हो और मान लो किसी ने उस रास्ते में कीचड़ डाल दिया या उस रास्ते में पत्थर रख दिए बड़े-बड़े, तो डेफिनेटली आप बोलोगे कि मैं रास्ता बदल के ही जाऊंगा। नदी के साथ भी कहानी ऐसी ही है दोस्तों। हम लोगों ने इतना ज्यादा कचरा और इतना ज्यादा मटेरियल और ये चीजें बहा दी नदियों में कि नदी की जो घाटी है वो आपके कचरों से भर गई है, और कचरों से भरने की वजह से नदी का पानी जब बाढ़ के, जब बारिश के समय बढ़ करके आता है तब वो चोक होने की वजह से दूसरी जगह से निकलने का कोशिश करता है, क्योंकि आखिरकार नदी के पानी को तो आगे ही बह-, बहना है। यही कारण है कि आप और हमारे द्वारा किए गए इस कार्य की वजह से नदियां, तालाब चोक हो जाते हैं और भारी मात्रा में जो पानी है नदी की घाटी से बाहर निकलना शुरू हो जाता है। इसको हम लोग बोलते हैं अतिक्रमण। हम लोगों ने इंक्रोचमेंट फैला रखा है, आप देख सकते हैं। दूसरा ये कि एक तो हमारी वजह से भी, दूसरा हम लोगों ने पेड़ काटे लगातार, जिसकी वजह से जड़ें जो है वो उन्होंने मिट्टी को छोड़ दिया और वही मिट्टी बह करके नदी तालाब में मिलती है, जिससे नदी की जो घाटियों की जो गहराई है वो कम हो रही है। पानी हर साल उतना ही आना है, गहराई कम हो रही है। अगर उस, उसको वापस साफ ना किया जाए तो पानी में बाढ़ आएगी। आप देख सकते हैं हम लोग लगातार कचरा कितना डालते। हमें केवल हमारे उस दिन से मतलब है, हमें उससे मतलब नहीं कि आने वाला भविष्य कैसा होगा। हम सोचते हैं कि ये जो बदबूदार कचरा है, ये जो हमने इकट्ठा करके रखा है, इसको जैसे तैसे करके घर से बाहर निकाले, लेकिन आप घर से बाहर निकाल के उसे, उसे प्रकृति में, उस प्रकृति को गंदा कर रहे हैं, जबकि हर दिन आपके घर के सामने गाड़ी वाला जरूर आता होगा। भारत की शासन प्रशासन ने जब कचरे को साफ करने के लिए व्यवस्था कर दी है, तब भी लोग नदियों तालाबों में कचरा बहाने से नहीं कतराते हैं। और इसमें केमिकल वाला कचरा बहाने से तो और ज्यादा खराब, यानी हेल्थ इश्यूज हो जाते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये, ये, ये कोई कचरे का ढेर नहीं है, यहाँ पर ये पानी के ऊपर तैरता हुआ कचरा है, पूरा पानी वाला इलाका है। अब ये इलाके पानी बह नहीं रहा, दलदल हो चुका है। दिल्ली वाला यदि आपको कभी मिले तो उससे पूछना कि यमुना की हालत क्या है। अक्सर नदियों का पानी तो बहते हुए देखा होगा, लेकिन यमुना का पानी रुका हुआ हो चुका है, क्योंकि दिल्ली का जो सीवेज है, दिल्ली का जितना भी कचरा है वो सब उसमें मिलाया गया सालों से। इसकी वजह से उसके पानी, पानी इतना गाढ़ा हो चुका है और अब तो बहुत ज्यादा स्मेल भी करता है। कुछ लोग तो उसे गटर का पानी भी कहते हैं, बिल्कुल ब्लैक हो चुका है और बहता भी नहीं, एक जगह स्थिर हो चुका है। कारण क्या? कारण ये कि हम लोगों ने इसके ऊपर बहुत ज्यादा डंप किया है और पॉल्यूशन किया।
कुछ लोग तो इतने उतावले हो गए हैं कि उनको जगह नहीं मिल रही मकान बनाने के लिए, तो उन्होंने उस एरिया में मकान बना दिया जहां पर कभी पानी का भराव होता था। मकान तो बना दिया, लेकिन अगर किसी साल एल नीनो या लानीनो आया जिसकी वजह से क्लाइमेट इफेक्ट, इफेक्ट की वजह से ज़्यादा पानी भी किसी साल आ जाता है, तो ये हालात जो आप देख पा रहे हैं ये आपको दिख रहा होगा। ये बिहार की कहानी है जहां पर कोई बेस नहीं बनना चाहिए, अब पानी के ऊपर ही उसने एक इतना बड़ा माला खड़ा कर लिया। रिस्पॉन्सिबल कारण क्या है यहाँ पर? यहाँ पर आप देख सकते हैं कि क्या प्रशासन के कोई गाइडलाइन नहीं होती? क्या शासन प्रशासन में जो इंजीनियर होते हैं, गवर्नमेंट जो इन मकानों को पास करते हैं, वो भला इन मकानों को इन क्षेत्रों में पास कैसे कर सकते हैं? उन क्षेत्रों में नगर निगम, नगर पालिकाओं का क्या रोल रह गया जब इस तरह के हालात हो रहे हैं? आप देख सकते हैं कि लगातार ये एरिया वाटर बॉडीज के लिए था, लेकिन इसे लोगों ने इंक्रोच कर लिया और मकान बना लिए। आप देख सकते हैं कि आ, ये जो बाढ़ का जो कहर, ये हर साल लगातार बाढ़ की जो स्पीड है, बाढ़ का जो कहर है वो बढ़ता ही जा रहा है। ऐसा नहीं कि इस साल ज्यादा बाढ़ आई तो अगले साल कम हो जाएगी। ये बाढ़ की जो विभीषिका है ना, ये हर साल तेजी से बढ़ती बढ़ती है, दिन दूना रात चौगुना जैसे हर साल बढ़ती जाती है। अब बात कर लेते हैं इन सॉल्यूशन के बारे में। लेकिन अगर, अगर लगातार हर साल देश में बाढ़ आ रही है, हर इलाकों में लगातार हर राज्यों को इससे परेशानी है, तो क्या इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है? बिल्कुल इसका सॉल्यूशन सामाजिक तौर पर भी है, कम्युनिटी लेवल पर भी है, और इसका सॉल्यूशन पर्सनल लेवल पर भी है। आप खुद आप अपने तरीके से भी पानी को इस आने वाली बाढ़ का समा, समाधान कर सकते हैं। आइए कुछ पर्सनल लेवल पर किए गए कार्यों की चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले बात आता है इन महिलाओं का। नीली साड़ी में महिलाएं कहलाती हैं जल सहेली। आपने अगर आप लगातार न्यूज वगैरह देखते हो तो आपने जल सहेली को जरूर पहचान लिया होगा। जी हाँ, ये वही जल सहेलियों का ग्रुप है जिन्हें राष्ट्रपति ने सम्मानित भी किया था। इन्होंने बाढ़ के पानी, बाढ़ को आने से रोकने के लिए उससे पहले ही काम किया। हालांकि इन्होंने, आप देख सकते हैं इनका कार्य किस तरह से इन्होंने काम किया, ठीक है। हाँ जी, तो इन्होंने, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये जो बाढ़ है, ये बाढ़ जो पानी है यहाँ पर हर साल बाढ़ आती रही होगी, तो इसको उन्होंने करने के लिए आ, काम किया है। ये जो जल सहेली है ये कहीं और की नहीं है दोस्तों, ये MADHYA PRADESH के, MADHYA PRADESH और हमारा उत्तर प्रदेश वाला जो इलाका है जिसे हम बुंदेलखंड कहते हैं, ये बुंदेलखंड इलाके की महिला है जिन्होंने एक माइलस्टोन सेट किया है कि अगर आप चाहे तो अपने लेवल पर भी काम शुरू करें। इन्होंने राह नहीं देखी कि सरकार आकर के इन्हें बाढ़ से निजात दिलाएगा, इन्होंने खुद ही ठान लिया और जल सहेली बन करके इन्होंने यहाँ पर इसको इस तरह से प्लान किया कि आने वाली बाढ़ को इन्होंने डाइवर्ट कर दिया और उनके घरों में जो बाढ़ का पानी घुस जाता था उसने इन पंचायत इन पंचायत की महिलाओं ने उसे खत्म कर दिया। इसीलिए शायद यही कारण था कि बाद में इन महिलाओं को राष्ट्रपति के द्वारा सम्मानित किया गया। दोस्तों, राष्ट्रपति के द्वारा सम्मान मिल पाना कोई छोटी मोटी बात नहीं होती। इसका मतलब ये जरूर है कि इन्होंने बहुत अच्छा काम किया है। आप इन फोटोज में देख सकते हैं इनके द्वारा किए गए काम को। इन्होंने पूरे इलाकों के बाढ़ बाढ़ग्रस्त होने से बचा लिया और ये अगर ये महिलाएं अपने लेवल पर कर सकती हैं तो हम और आप मिलकर भी कर सकते हैं। अगर कम्युनिटी चाहे तो क्या नहीं बदलाव कर सकती। एक बात कर लेते हैं, एक और व्यक्ति ने पर्सनल लेवल पर बड़ा अच्छा काम किया। इन्होंने सूखे से निपटने के लिए काम किया। कई जगह पर, जैसे राजस्थान जैसी जगह पर अक्सर पीने के पानी की समस्या होती है। चेन्नई, कर्नाटक या बहुत सारे ऐसे शहर है जहां पर हर साल पानी की समस्या होती है। प्रोफेसर टी प्रदीप साहब हैं, इन्होंने बड़ा अच्छा एक इक्विपमेंट बनाया है। इन्होंने एक ऐसी मशीन बनाई है जो हवा से, हवा की मॉइस्चर को प्योर पानी में कन्वर्ट करके आपको ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटी दे सकती है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये तो हवा में बातें हो रही हैं। जी हाँ, ये टी प्रदीप प्रोफेसर साहब हैं, उनके दो स्टूडेंट रहे हैं, रमेश और अंकित। इन तीनों ने मिलकर के एक बहुत अच्छी मुहिम बनाई है। आप देख सकते हैं उनकी मशीन का एक ब्लूप्रिंट, जिसमें वो हमारे आसपास की जो मॉइस्चर है उसको इकट्ठा करके प्यूरिफाई करके ड्रिंकिंग वाटर के रूप में इस्तेमाल की जा सकती है। और केवल ये कोई किताबों में ऐसा नहीं है, ये एग्जीक्यूशन में भी आ गई है। आप देख सकते हैं कुछ स्कूलों में और कहीं कुछ ऑफिसों में, ऑफिसेज में इन, इस, इसकी इस स्कीम का इस्तेमाल किया जा रहा है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो डिस्कवरी और हिस्ट्री जैसे जो चैनल है वो भी इस इन्वेंशन को कवर कर रहे हैं। और इन्होंने इस मशीन का नाम भी रखा है। इस मशीन का नाम है वायु जल, यानी वायु से जल लिया जा सकता है। दोस्तों, इस प्रकृति में इतनी ताकत है ना कि ये हमारी सारी आवश्यकताओं की पूर्ति कर सकती है, लेकिन हमें भी इस प्रकृति का ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे कि हम बाढ़ से बचाने के लिए प्रकृति को गंदा ना करें, लगातार पेड़ों को न काटे, तो शायद हमें ये समस्या का सामना न करना पड़े। दोस्तों, आपके आसपास आने वाली हर एक समस्या का जो कारण है वो मानव से ही होता है, हमारी एक्टिविटीज ही। कम्युनिटी लेवल पर भी इसका सॉल्यूशन निकल सकता है। एक समाज चाहे तो पूरी कम्युनिटी भी इसको कर सकती है। हमें केवल कोशिश करना है कि पेड़ों को ना काटें। अगर आप पेड़ काट रहे हैं तो ये संकल्प ले कि पेड़ जरूर लगाएं। MADHYA PRADESH के मुख्यमंत्री और भारत के अलग अलग राज्यों में पेड़ लगाने की मुहिम चल रही है। हाल ही में MADHYA PRADESH के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव साहब ने एक मुहिम छेड़ी थी, एक पेड़ मां के नाम, और MADHYA PRADESH में लगभग साढ़े पांच करोड़ पेड़ लगाने की टारगेट हासिल टारगेट रखा गया है, जिसे जल्दी हासिल कर लिया जाएगा। दोस्तों, अगर एक राज्य एक, एक साल में पांच करोड़, साढ़े पांच करोड़ पेड़ लगाता है तो सारे राज्य मिलकर के कितने पेड़ लगा सकते हैं। अगर ये मुहिम हर साल यूं ही चलती रही तो शायद जो परेशानियां हैं उसका सॉल्यूशन मिल सकता है। लेकिन हम और आप और केवल मुख्यमंत्री नहीं कर सकते, जबकि पूरी कम्युनिटी में एक एक इंसान को ये काम करना पड़ेगा। इससे क्या होगा, सॉइल इरोजन कम होगा, और सॉइल इरोजन कम होगा तो मिट्टी का कटाव कम होगा, जिससे कि नदियों में मिट्टियां कम बहेगी और बाढ़ की जो संभावना है वो कम हो जाएगी। आप देख पा रहे हैं कंस्ट्रक्शन तो हम लोगों ने कर लिए, लेकिन जब हम कंस्ट्रक्शन करते हैं ना तो हम ग्रीनरी को बिल्कुल भी खत्म कर देते हैं। आप इस सिटी को देखिए, एक स्मार्ट सिटी जैसी प्रोजेक्ट आपको दिखाई दे रहा है, जहाँ पर एक तरफ कंस्ट्रक्शन और डेवलपमेंट तो दिख रहा है, लेकिन वहीं आपको प्रकृति हर जगह दिख रही है। यानी हम लोग अगर डेवलपमेंट कर भी रहे हैं तो प्रकृति के साथ करें, हम इस ग्रीनरी को बिल्कुल भी ना छेड़े और इसको बढ़ावा दे तो हमारा शहर सुंदर और स्वच्छ हो सकता है और बाढ़ जैसी जो परेशानियां उनसे भी हम, उसे भी हम समाप्त कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यदि रोड हमारे ऐसे बनाया जाए तो जिसमें हम लोग हर रोड के बीच में ग्रीन, ग्रीनरी को, ग्रीन बेल्ट को हम लोग प्रमोट करें। दोस्तों जो रोड के आसपास पेड़ लगाए जाते हैं उसे पर्यावरण में ग्रीन मफलर के नाम से जाना जाता है और ये साउंड पॉल्यूशन यानी नॉइस पॉल्यूशन को भी कैंसिल करते हैं। MPPSC के जो छात्र हैं उन्हें जो समझ में आ गया होगा, क्योंकि 2023 के MPPSC के पेपर में क्वेश्चन भी पूछा गया था, 2023 या 22 उसमें पूछा गया था कि ग्रीन मफलर का संबंध किससे है, कौन से प्रदूषण से, तो ये नॉइस पॉल्यूशन का एक, एक, एक समाधान था। तो इससे दो समाधान होंगे, एक तो ये जो मिट्टी है जो उड़ रही है वो बच जाएगी, जो लगातार रोड में उड़ती रहती है वो एक जगह इकट्ठी हो जाएगी। दूसरा ये कि ग्रीनरी रहेगी तो कम से कम रोड पे लग, रोड की भी जो हीट पैदा हो रही है वो कम हो जाएगी, और ये जो ग्रीन मफलर है कहीं ना कहीं नॉइस पॉल्यूशन को भी कम कर देगा। स्पॉन्गी सिटीज, ये स्पॉन्गी सिटी के अच्छा सॉल्यूशन है, लेकिन ये हमारे देश में तो नहीं है, लेकिन हम इसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं। दोस्तों चाइना जैसा देश जो प्रदूषण में दुनिया में सबसे टॉप पर है, लेकिन उसने जल्द ही इसके सॉल्यूशन को निकालने की मुहिम चालू कर दी है। उसमें से एक मुहिम है स्पॉन्गी सिटीज। ये स्पॉन्गी सिटीज क्या है? यानी आपकी शहर के अंदर ही आप आर्टिफिशियल तालाब बनाए जाए, आप अपने अपने एरिया को, अपने अपने शहर का वाटर लेवल बनाने के लिए कुछ इस तरह से कुछ प्रोजेक्ट बनाए। आप देख सकते हैं ये उन्होंने एक कुछ छोटे-छोटे पॉन्ड बनाए जिनकी गहराई काफी है। दोस्तों ये पॉन्ड बहुत काम के हैं, ये बाढ़ को आने से भी रोकते हैं, पानी भर जा, जाता ना सिटी में तो यहाँ से वो पानी रिलीज हो सकता है, और साथ ही साथ ग्राउंड लेवल भी, पानी का जो ग्राउंड लेवल है, ग्राउंड वाटर, वो भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। ये हार्वेस्ट, वाटर हार्वेस्टिंग टेक्निक भी है और शहर में पानी की आ रही किल्लत भी क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। इसी को बोलते हैं स्पॉन्गी सिटीज। कुछ इस तरह से भी आप बना सकते हैं, पूरे एरिया को पानी, पूरे एरिया को सिक्योर कर सकते हैं, इससे पूरे शहर को पानी की सप्लाई मिल सकती है। ये स्पॉन्गी सिटीज का जो प्रोजेक्ट, जो जो कॉन्सेप्ट चाइना में चल रहा था, आज भारत के एक शहर, एक राज्य में चालू हो गया है जिसका नाम है ओडिशा। उड़ीसा एक ऐसा राज्य है जिसका कुछ हिस्सा आप देख पा रहे हैं, ये वाला हिस्सा जो है ये पूरी तरह से पानी से भरा रहता है, जो समुद्र के पास भी है और बारिश भी काफी होती है, लेकिन बाकी बचा हुआ इलाका सूखे की मार झेल रहा होता है। आप देख सकते हैं ईस्टर्न और वेस्टर्न ओडिशा का यह मैप।
जहां पर संबलपुर जैसा क्षेत्र जहां पर पानी की कमी है, ये चाहे तो इस इलाके से जहां पानी बहुत ज्यादा है यहाँ पानी को खींचा जा सकता है। आपको मैं बता दूं, डैम बनाकर, वाटर रिजर्व बनाकर के इस पानी को एक जगह से दूसरी जगह तक पाइपलाइन की मदद से भी खींचा जा सकता है, जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हैं। ये पूरा एरिया का जो पानी है वो इस ओर डायरेक्ट किया जा सकता है, इसके डायरेक्शन को मोड़ा जा सकता है ताकि जो पानी एक्सेसिव है वो समुद्र में जाकर खराब भी ना हो और पानी इस एरिया में आ जाए, जिससे हमें सिंचाई के लिए भी पानी मिले और ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटी भी मिले और राज्य सिंचाई में भी आगे बढ़े। आप देख सकते हैं उड़ीसा ने ये बहुत अच्छा काम किया। हालांकि उड़ीसा और बहुत सारे राज्यों की तुलना में इकोनॉमिकली इतना अच्छा भी नहीं है, लेकिन उसके बाद भी उड़ीसा ने अच्छा इनिशिएटिव किया था। प्रीमेबल कंक्रीट सिस्टम, ये प्रीमेबल कंक्रीट सिस्टम क्या होता है दोस्तों? आपको पता है हमारे शहरों में अक्सर पानी थोड़ा सा गिरने से जगह जगह पानी क्यों भर जाता है? ये बेहतर प्लानिंग नहीं होने की वजह से होता है, सैनिटेशन प्रोग्राम सही नहीं होने की वजह से होता है। दूसरा ये कारण भी है, जो हम लोग रोड बनाते हैं वो बिल्कुल भी पानी को सोखते नहीं है। क्या हम लोग ऐसे रोड बना सकते हैं जिन पर पानी गिरे तो पानी धीरे धीरे रीस करके नीचे चला जाए, एक स्पंज की तरह काम करने वाले रोड? अगर ऐसे कुछ रोड बन जाए, जैसे आपने पार्किंग में लगे हुए पत्थर देखे होंगे, कुछ कंक्रीट से बने हुए कुछ पार्किंग रोड देखे होंगे जहां पर पानी गिरता है तो धीरे धीरे अंदर रिस्क चला जाता है। ये वाटर हार्वेस्टिंग को भी बढ़ावा देगा। आप देख सकते हैं ये रोड, पार्किंग और पब्लिक फुटपाथ, हमारे अलग अलग ये स्ट्रक्चर आप देख पा रहे होंगे। लेकिन अगर हम लोग इस तरह के रोड बनाने लगे जिसमें हम लोग गाड़ी वगैरह सब कुछ चला लेंगे, कोई दिक्कत ही नहीं। हालांकि भले मान लो हम लोग रोड बना रहे हैं, रोड हमारे पास है ही, लेकिन अगर पार्किंग या, या पैदल चलने वाले यात्री जिस रास्ते पर चल रहे हैं उसी रास्ते को अगर हम लोग इस तरह से बना दिए जाए तो वो धीरे धीरे पानी यहाँ से रिसेगा और रीस करके वो पानी जा करके वाटर लेवल बढ़ा देगा। अगर ये टेक्नोलॉजी भी ईजाद कर लेते हैं तो शायद पानी की जो समस्या है उसे थोड़ा कम किया जा सकता है। और इसी टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजी की वजह से हम एरिया के हमारे आसपास के क्षेत्रों का जो पानी का लेवल है उसे प्रॉपर बरकरार रख सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो के बाद द्वारा मैंने आपको केवल दो प्रॉब्लम्स को पर आपका ध्यान खींचा है। हर साल आने वाली बाढ़ जो जस्ट कुछ दिनों के बाद आती है जब देश सूखे की मार झेल रहा है। दोस्तों ये सूखा और बाढ़ दोनों ही समस्याएं हैं, लेकिन दोनों समस्याएं पहले नहीं होती थी। ऐसा नहीं कि पहले भी होती थी अब भी होती है, कोई नई बात नहीं है। दोस्तों ये बिल्कुल नई बात है क्योंकि पहले उन जगह पर कभी बाढ़ नहीं आती थी जहां आज लोग रह रहे हैं। क्योंकि देश की जनसंख्या लगातार बढ़ रही है, लोगों की इच्छाएं, डिजायर्स बढ़ रही हैं, लोग नए नए मकान बना रहे हैं, लेकिन उस डेवलपमेंट के चलते हम भूल चुके हैं कि हम प्रकृति को कितना नुकसान पहुंचा रहे हैं। शायद हमारे द्वारा पहुंचाए गए इस नुकसान का कारण देर से ही सही, लेकिन अब दिखाई दे रहा है, जिसे हम लोग फेस कर रहे हैं और पूरा देश का हर एक राज्य फेस कर रहा है। इसी के साथ आज का ये वीडियो समाप्त होता है। दोस्तों फिर मिलते हैं इसी प्रकार की किसी वीडियो में जहां पर हम लोग देश की नई समस्याओं पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you so much.